छत में खुशी और रिया बात कर रहे हैं आपस में। दीदी, मैं तो आपके एंगेजमेंट में बहुत ही ज़्यादा तैयार होंगी, इतना तैयार होंगी कि मैं सबसे ज़्यादा खूबसूरत दिखूंगी दीदी। ठीक है खुशी, तुम तैयार हो जाना बहुत ही ज़्यादा। मेरी बड़ी बहन का शादी है, मैं तो बहुत ही तैयार होंगी कि नहीं, बहुत ही अच्छे से तैयार होना है। जीजू तो देख के मेरे को ही बोलेंगे वाह, मैं तो खुशी को ही, खुशी के साथ ही एंगेजमेंट कर लूँगा। ठीक है, तुम ही राहुल से एंगेजमेंट कर लेना। ऐसे ही आपस में रिया और खुशी बात कर रहे हैं छत में। इधर घर की साफ सफाई चल रही है। अरे और भी सामान लाना है अंदर से निकाल के, जल्दी साफ सफाई कर देती हूँ, बहुत ही वक्त लगेंगे, कितने सामान है साफ सफाई करके फिर रखना भी है जगह पे। अरे बहुत सारे सामान निकाल दिए घर से तुमने। अरे हाँ माँ जी, सारे सामान तो निकाल दिए हैं और कुछ सामान है निकाल देती हूँ। हाँ जल्दी निकाल दो, फिर साफ सफाई करके अंदर रखना है, बहुत ही वक्त लगेगा। ठीक है माँ जी। रिया को बुलाती हूँ, थोड़ा हेल्प कर देगी मेरे को, और सर्दी के कपड़े भी धूप में बोलती हूँ सुखा देगी। अरे रिया कहाँ हो, जल्दी आओ, जल्दी आओ, सर्दी के कपड़े लेकर सुखा दो धूप में। हाँ भाभी मैं जा रही हूँ। ठीक है खुशी, तुम यहीं पे बैठो, मैं आती हूँ, भाभी क्यों बुला रही है मेरे को। ठीक है दीदी आप आइए। जल्दी जाती हूँ, भाभी क्यों बुला रही हैं। जी भाभी बोलिए। अरे रिया, सर्दी के कपड़े धूप में सुखा दो और मेरी हेल्प करो घर की साफ सफाई में, और सामान इधर उधर बिखरे पड़े हैं सबको सही जगह रखने में। ठीक है भाभी, मैं अभी सुखा के आती हूँ धूप में सर्दी के कपड़े, फिर आपकी हेल्प करती हूँ। बहुत ही सामान इधर उधर बिखरा पड़ा है, घर की साफ सफाई अच्छे से कर देंगे। ठीक है, मैं सर्दी के कपड़े सुखा के आती हूँ। ठीक है जल्दी जाओ, छत पे सर्दी के कपड़े डालकर जल्दी आ जाओ। जाती हूँ, सर्दी के कपड़े सुखा देती हूँ छत में। सर्दी के कपड़े सुखाने से बैक्टीरिया जितने होते हैं मर जाते हैं। मैं सुखा देती हूँ धूप में। चलो मैंने तो सर्दी के कपड़े सुखा दिया है। अरे खुशी आ जाओ नीचे, भाभी के थोड़े हेल्प करते हैं, आज घर की साफ सफाई कर रहे हैं, भाभी अकेली परेशान हो जाएंगी। आ जाओ हम दोनों हेल्प करते हैं भाभी को। हाँ दीदी ठीक है चलिए। अरे रिया धूप में डाल दिया ना सर्दी के कपड़े? हाँ भाभी मैंने डाल दिया है।
ठीक है रिया, तुम दोनों किचन रूम साफ सफाई कर दो, मैं अंदर रूम की साफ सफाई कर देती हूँ। ठीक है भाभी, हम किचन रूम साफ कर देते हैं। चलो खुशी, सारे सामान को लेकर चलो किचन रूम में रख देते हैं एक एक करके। हाँ ठीक है, चलो दीदी। और रिया खुशी किचन रूम का सामान लेकर जाते हैं किचन रूम साफ करने के लिए। ठीक है, मैं रूम में जाती हूँ अंदर और क्या सामान है निकाल देती हूँ। चलो सारे तो सामान निकाल दिया है, झाड़ू कर देती हूँ सारे रूम को, जो भी गंदा है साफ कर देती हूँ, जल्दी साफ कर देती हूँ। अभी पूरे सारे घर को साफ करना है, अंदर का भी साफ कर देती हूँ। जल्दी जल्दी लेके रख देती हूँ सारे सामान। या दीदी, हमने तो किचन रूम कितना प्यारा करके सजा दिया है। हाँ खुशी, सच में बहुत ही सुंदर सजा दिया है हमने, किचन की साफ सफाई कर दिया है। अब चलो भाभी की थोड़ी हेल्प कर देते हैं, घर को साफ किया कि नहीं भाभी ने। जल्दी चलो। अरे भाभी, हमने किचन साफ कर दिया है। चलो तुम दोनों ने बहुत ही अच्छा किया, चलो किचन साफ कर दिया। मैं भी अंदर का साफ कर दी हूँ, घर के अंदर का। चलो सामान सब उठा देते हैं। ठीक है भाभी, बेड साफ कर दे करके रख देते हैं। मैं आपने झाड़ू दे दिया अंदर? हाँ मैंने झाड़ू भी कर दिया है और साफ सफाई भी कर दिया है अंदर का। ठीक है, इसको भी उठा के रहो, इसको भी साफ कर देते हैं। कितना अच्छा लग रहा है घर अभी साफ सफाई के बाद, कितना अच्छा लग रहा है घर, बहुत ही प्यारा लग रहा है। घर का साफ सफाई हो गया तो बहुत घर कितना सुंदर दिख रहा है। हाँ रिया, कितना सुंदर और कितना साफ सफाई दिख रहा है घर। चलो मैं झाड़ू रख देती हूँ। वाह, कितना अच्छा लग रहा है घर साफ होने के बाद। माँ कितना अच्छा लग रहा है ना घर साफ होने के बाद। हाँ खुशी बेटा, हाँ रिया, हाँ बहू, कितना अच्छा लग रहा है घर साफ होने के बाद। और रिया का घर का साफ सफाई हो जाता है। ये थी आज की कहानी दोस्तों। हमारी कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। अब तक के लिए thank you and bye bye.